हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं KP ENERGY इस कंपनी के बारे में। कंपनी की तरफ से एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट आ चुका है। कंपनी ने यहाँ पर से स्टॉक स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया है, जिसके बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। KP ENERGY इस कंपनी की बात करें तो कंपनी की तरफ से जो ये अनाउंसमेंट आया है वो आप लोगों को ज़रूर से ध्यान में रखना है। कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने एक यहाँ पर से एक मीटिंग अनाउंसमेंट की है और ये जो यहाँ पर से मीटिंग है वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की 5 JANUARY 2023 को देखने को मिलने वाली है और इस मीटिंग के अंदर कंपनी यहाँ पर से अनाउंसमेंट कर सकती है स्टॉक स्प्लिट या सब डिवीज़न ऑफ शेयर का। कंपनी यहाँ पर से दस रुपये की फेस वैल्यू को कम करने के ऊपर यहाँ पर फैसला ले सकती है, ठीक है। इसी के साथ साथ कंपनी यहाँ पर से एक और चीज़ के ऊपर बात कर सकती है। रविंदर देसाई करके एक पर्सन है जो यहाँ पर से आने वाले समय में नॉन एग्जीक्यूटिव इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के तौर पर यहाँ पर से कंपनी के कंपनी के यहाँ पर से आ, अंदर काम करेंगे, उसके ऊपर भी अप्रूवल आ सकता है, ठीक है। तो ये दो बड़े मुद्दे हैं जिसके ऊपर कंपनी बात करने वाली है आने वाले समय में 5 JANUARY 2022 को। तो आप लोग ज़रूर से इस कंपनी के शेयर को नज़र में रखना। रही बात इस कंपनी के शेयर में आज के दिन की परफॉर्मेंस की, तो भाई आज के दिन ये कंपनी का शेयर अपर सर्किट में लॉक होता हुआ देखने को मिला है और इस कंपनी के शेयर में फर्दर यहाँ पर से आप लोग लेवल्स की बात करें तो भाई चार सौ चार सौ छब्बीस रुपये का लेवल और चार सौ अस्सी रुपये का लेवल, ये एक दो लेवल्स है जहाँ पर आप लोगों को कंपनी के शेयर में एक अच्छी यहाँ पर से आप लोग देख सकते हो सेलिंग आने की उम्मीद है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करना चाहते हो तो करंट लेवल के ऊपर खरीदारी किया जा सकता है। बाकी टू हंड्रेड सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का level, two hundred, two hundred thirty two rupees का लेवल है, ये कुछ लेवल्स है जहां पर कंपनी के शेयर में खरीदारी करने के मौके हैं, ठीक है। तो ये था यहाँ पर से KP ENERGY इस कंपनी को लेकर मेरा व्यू। बाकी एक ही चीज़ बोलूँगा कि यार कंपनी के शेयर में इन्वेस्टमेंट कर रही हो तो भाई यहाँ पर से ये कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट मत करना, कंपनी बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। और इसी के साथ साथ कंपनी के शेयर में हो सके तो भाई शॉर्ट टर्म में यहाँ पर पैसा बन रहा है तो पैसा लेकर निकल जाना, ठीक है। बाकी आप लोग बहुत ज़्यादा रिस्की इन्वेस्टर हो तो ही इस कंपनी के शेयर में कंटिन्यू करके चल सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.